C.I.E.T.N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है नवी कक्षा के लिए उर्दू की सहायक पाठे पुस्तक गुलजारे उर्दू भाग एक पेश है नवी जमात के लिए उर्दू की मुआविन दर्शी किताब गुलजारे उर्दू अप्रस्तु थे गुलजारे उर्दू भाग एक का तेर्मा पाठ अप्तिदाई तालीम घर पर अपने वालिट से हासिल की पहले मक्तब और फिर जम्ना मिशन स्कूल में दाखिल हुए मुलाजमत की अप्तिदा अरजी नवीसी से की सन 1873 में हाई कोट की वकालत का इम्तिहान पास करके वकालत का पेशा इख्तियार किया उसके बाद सब जज और सेशन जज मुकरर हुए अकबर को शायरी का शौक बच्पन से था शायरी की अप्तिदा घजल गोई से की उनकी इन्फरादियत तन्जियाओ मजाहिया शायरी में नजर आती है यही उनकी दाइमी शुहरत का सबब बनी उन्होंने शायरी को इसलाह कौम के एक मुऊसर हथियार के तोर पर इस्तेमाल करते हुए अंग्रेजी तालीम के मनफी असरात और अंग्रेजी तहजीब की अंधी तकलीद पर भरपूर वार किये मजहबी और तहजीबी रिवायात से नई नसली की बेगानगी, नौजवानों की बेराहरवी, औरतों की बेजा आजादी खास तोर पर अकबर के तंस का निशाना बनी उन्होंने आम बोलचाल के लवजों को नहायत दिल आवेज और फन काराना अंदाज में इस्तिमाल किया है अंग्रेजी अलफाज से भी खातिर ख्वाफ फाइदा उठाया है अकबर का कलाम कुल्यात अकबर के नाम से चार हिस्सों में शाय हो चुका है सफा 37 अकबर इलाबादी की नजम फर्जी लतीफा अपेश है अकबर इलाबादी की नजम फर्जी लतीफा खुदा हाफिज मुसल्मानों का अकबर मुझे तो इनकी खुशहाली से है यास खुदा हाफिज मुसल्मानों का अकबर मुझे तो इनकी खुशहाली से है यास ये आशिक शाहिदे मकसूद के हैं ना जाएंगे वा लेकिन सही के पास सुनाओं तुम को एक फर्जी लतीफा क्या है जिसको मैंने जेबे करतास कहा मजनू से ये लेला की माने के बेटा तु अगर कर ले भी ये पास तो फौरण बिया दू लेला को तुझ से बिला वक्त मैं बन जाओं तेरी सास कहा मजनू ने ये अच्छी सुनाई कुजा आशिक कुजा कालिच की बकवास कुजा ये फित्रती जोश तबियत कुजा ठूसी हुई चीजों का एहसास बड़ी भी आपको क्या हो गया है हिरन पर लादी जाती है कहीं खास ये अच्छी गद्रदानी आपने की मुझे समझा है कोई हर चरंदास दिल अपना खून करने को हूँ मजूद नहीं मन्जूर मगजे सर का आमास यही ठहरी जो शर्ते वसले लैला यही ठहरी जो शर्ते वसले लैला तो इस ताफा मिरा बाहस्रतो वयास तो इस ताफा मिरा बाहस्रतो वयास अक्बर अलहबादी मश्क सवालों के जवाब लिखिए सवाल नमबर एक खुदा हाफिज मुसल्मानों का से शायर की क्या मुराद है सवाल नमबर दो मज्नू को लैला की मा ने क्या मश्वरा दिया? सवाल नमबर तीन मज्नू ने लैला की मा को क्या जवाब दिया? सवाल नमबर चार इस नजम का खुलासा अपने अलफास में लिखिए इसी के साथ ये सबक खत्म हुआ गुलजारे उर्दू भाग एक का तेर्वा पार्ट यहां समाप्थ हुआ इसके बाद पार्ट चौधां आता है प्रस्तुती, C-I-E-T, N-C-E-R-T